हेलो बच्चा, welcome to our channel royal classes. आज हम बात करने वाले हैं हमारे क्लास 11 के system of particle and the rotational motion के बारे में। Yes, we have discuss about the centre of mass. Centre of mass में भी बॉडी पर हो, मे बी बॉडी पर ना हो, ऐसा ही हमने डिस्कस किया था। तो बोला सेंटर ऑफ मास हमारे पास क्या था? Centre of mass of a system of a particle of system is supposed to be concentrated at a point. This point is known as center of mass. एक ऐसा पॉइंट जहाँ पर हम कंसीडर करते हैं सारा का सारा मास जो है वो एक पॉइंट पर इकट्ठा हो जाता है, एक पॉइंट पर कंसंट्रेट हो जाता है। तो यही सेंटर ऑफ मास का आज हम लोग पढ़ेंगे motion, motion of centre of mass. तो वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। Motion of centre of mass, like we have R, हमारे पास सेंटर ऑफ मास क्या होता है? R. R equals to summation I one to N M I R I upon में एम आई। ऐसा ही फॉर्मूला होता है ना हमारे पास। इसको कैपिटल एम ले लिया। एम वन आर वन क्या था formula? M one R one plus M two R two up to so N M N R N upon में M one plus M two plus M three up to M N. यही फॉर्मूला था। तो अब इसी फॉर्मूला को हमने क्या करना है, मोशन में लेकर आना है। तो आर की वैल्यू समीशन आई 1 से 2 3 4 5 एन तक हो सकती है। 1 to N M I R I upon में capital M. This is known as centre of mass. General formula लिख दिया हमने। अब क्या करा, हमें तो इसका मोशन पढ़ना है। एम को हम उधर ले गए क्योंकि एम तो कांस्टेंट था। M R equals to summation of I 1 to N M I R I. ठीक, कितनी बार एम आई आर आई। मतलब क्या आया यहाँ से हमारे पास कि जो एम आर है वो किसके इक्वल होगा, M one R one plus M two R two plus M three R three and so on M N R N. This is known as centre of mass. अब इसका मोशन पढ़ना है। तो मोशन पढ़ने के लिए हमने क्या बोला, लेट कर लिया M one, और ये चीज है भी, M one, M two, M N is always a constant quantity, हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक बात ना। तो अभी क्या हुआ, ये हमारे पास ये M one, M two, M three, M N ये सब कांस्टेंट हो गया। ये सब कांस्टेंट है अगर, तो हम क्या कह देंगे, derivative differentiating both side with respect to t, है ना। डिफ्रेंशिएट किया सबको विद रिस्पेक्ट टू टी, तो क्या आ गया, M D R by D T, M one D R one by D T plus M two D R two by D T plus M three D R three by D T plus M N D R N by D T. अरे D R by D T तो कुछ होता था, हमारे काइनेमेटिक्स ने सिखाया था, yes, D R by D T हमारे पास क्या होता था, वी होता था। तो यहाँ से क्या आ गया, M V equals to M one V one plus M two V two plus M three V three up to M N V N. This is known as, this is known as motion of centre of mass. तो motion of centre of mass हमने निकाल दिया कि जो एम वी है वो किसके इक्वल होगा, M one V one, M two V two up to M N V N, ठीक है। अभी क्या देखा हमने, अभी M one, M two, M N तो सब कांस्टेंट थे, तो यहाँ से हमारे पास क्या हो सकता था, like we have M V equals to M one V one, M two V two up to M N V N. सही आया हमारे पास। अभी हमने क्या किया, फिर से डिफ्रेंशिएट कर दिया विद रिस्पेक्ट टू टी। तो अब हमने डिफ्रेंशिएट किया विद रिस्पेक्ट टू टी, हमने बोला now we have differentiate with respect to t, then we will get m dv by dt, m1 dv1 by dt, m2 dv2 by dt up to mn dvn by dt। ठीक बात ना। तो अभी क्या हुआ, dv by dt तो एक्सेलरेशन, तो m a equals to m1 a1 plus m2 a2 up to क्या आ जाएगा, m n a n। तो बेसिकली हमने क्या किया, इसको मोशन में ले आए, जिसमें मोशन में वेलोसिटी का भी आ गया और एक्सेलरेशन का ही आ गया। अब एम ए को तो हम एफ कहते हैं, तो यहाँ से एक और चीज आ गई, F equals to F one plus F two up to F N, मतलब सुपर इम्पोज लग गया सबके अंदर। Superimposition of force, superimposition of acceleration, superimposition of velocity. ठीक बात ना? तो ये हमारे पास बेसिकली क्या था, अगर हमें सेंटर ऑफ मास का, अगर हमें रोटेशनल मोशन में आपको कोई कह दे कि मोशन बताइए, तो उसके अंदर मोशन भी हो सकता है और वो सेम होता है एज आ लीनियर मोशन। उसके बाद आता है linear momentum of a system of particle क्या होता है, तो बोला लीनियर मोमेंटम की अगर हम बात करते हैं तो फिर से वही पी फॉर्मूला क्या आया था, एम वी। अभी हमने पढ़ा था capital M V equals to M one V one, M two V two up to M N V N. तो ये भी हमारे पास पी किसके इक्वल हो जाएगा, summation of I one to N P I. साथ ही साथ हम क्या कहते हैं, it obeys the law of conservation of momentum which states that momentum can neither be created nor be destroyed. Momentum जो है वो हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा। ठीक है, मोमेंटम हमेशा क्या रहता है, सेम रहता है। तो इसका अगर हमने किया dp by dt equals to dp1 by dt, dp2 by dt and dpn by dt. Differentiate with respect to t. If there is no external force, if the center of mass is 0, तो dp by dt किसके इक्वल, 0। किसी का डिफरेंशिएशन 0 कब होता है? यस, किसी का डिफरेंशिएशन 0 तब होता है जब वो क्वांटिटी खुद क्या होती है, कांस्टेंट होती है। ये लेट करके चले कि ये सारा 0 है, तब हमारा P क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। P कांस्टेंट मतलब it obeys the law of conservation of linear momentum. ठीक बात, अभी तक हमने बेसिकली जो चीजें पढ़ी है वो लीनियर मोशन के कॉरेस्पॉन्डिंग पढ़ी है। अब जो आगे हम पढ़ेंगे वो सब का सब किस में पढ़ेंगे, अबाउट द रोटेशनल मोशन। ठीक है, तो रोटेशनल मोशन की चीजों को देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। Thank you.